Garib Ka Electric Scooter. ये कहानी अंजन गांव की है, जहां गौतम नाम का एक गरीब आदमी अपनी धर्मपत्नी सुनीता के साथ एक छोटे से घर में रहता था। गौतम की केवल एक ही संतान थी और वो था उसका पंद्रह साल का बेटा रवि। गौतम उसी गांव के एक कारखाने में सफाई का काम करता था और उस काम से उसे जो पैसे मिलते थे उन्हीं पैसों से वो अपना और अपने परिवार का पालन पोषण करता था। एक दिन रवि अपने घर के आंगन में बैठा हुआ था। तभी उसके पड़ोस में रहने वाला एक अमन नाम का लड़का, जो रवि का हमउम्र था, वो अपनी एक नई बाइक लेकर रवि के पास आता है।
अरे वाह अमन, ये बाइक तो कितनी खूबसूरत है, नहीं ली है? हाँ, ये मेरे पिताजी ने मुझे दिलाई है। ये तो बहुत महंगी होगी ना अमन? पूरे साठ हजार रुपए की है। साठ हजार रुपए की? अमन, अ, मुझे एक बार चलाने दो ना यार अपनी ये नई बाइक। अरे नहीं भाई नहीं, ये बाइक बहुत महंगी है, अगर तुमने गिरा दी तो? अ, नहीं अमन, मैं ध्यान से चलाऊंगा ना ये बाइक।
तभी अमन के कुछ दोस्त वहां आते हैं।
अरे क्या बात है अमन भाई, नई बाइक है। अमन चलाने दो ना यार एक बार अपनी ये बाइक। अरे जा जा गरीब कहीं के, तेरी औकात है क्या इतनी महंगी बाइक चलाने की? चल भाग यहां से, आया बड़ा बाइक चलाने वाला। <laughs> अरे छोड़ना भाई अमन, ऐसे छोटे लोगों के मुंह नहीं लगते। चलो हम इस बाइक पर एक चक्कर लगा कर आते हैं, चलो।
अमन अपने दो दोस्तों के साथ बाइक पर बैठकर वहां से चला जाता है। रवि अपना इतना अपमान सुनकर मन ही मन बहुत दुखी हो जाता है और वो दुख भरी सूरत लेकर अपने घर के अंदर आता है। रवि, क्या हुआ बेटा? तुम्हारा चेहरा इतना उतरा उतरा सा क्यों है? रवि नीचे मुंह किए उदास बैठ जाता है। गौतम और सुनीता अपने बेटे रवि को ऐसे उदास देखकर घबरा जाते हैं।
क्या हुआ रवि बेटा, कोई समस्या है तुम्हें? पिताजी, हम इतने गरीब क्यों हैं? आपको पता है, हमारे पड़ोस में जो अमन है उसके पिता उसकी हर ख्वाहिश पूरी करते हैं। अभी उसके पिताजी ने उसे एक नई बाइक दिला कर दी। पिताजी, मुझे भी एक नई बाइक दिला दीजिए ना, ताकि मैं भी अपने दोस्तों से शान से कह सकूं कि मेरे पास भी एक बाइक है। माँ, मेरे सारे दोस्त अपनी गरीबी को लेकर मेरा कितना अपमान करते हैं, मेरा मजाक बनाते हैं।
रवि बेटा, अमन के पिता कमलेश भाई इस गांव के सबसे धनी आदमी हैं। बेटा, उनके पास पैसों की कोई कमी नहीं है। और, और तुम तो जानते हो ना कि हम कैसे अपना जीवन बिता रहे। हमें दो वक्त की रोटी तो बड़ी मुश्किल से नसीब होती है और ऐसे में हम कहाँ से इतने सारे पैसे लेकर आएंगे।
ये बात सुनकर रवि बहुत उदास हो जाता है और वो अपने घर के आंगन में जाकर बैठ जाता है।
सुनीता, हमारी केवल एक ही तो संतान है। आज तक रवि बेटे ने हमसे कोई चीज नहीं मांगी। आज पहली बार उसने हमसे कोई मांग की है और हम उसकी ये मांग को पूरा भी नहीं कर सकते। आज मुझे अपने भाग्य पर बहुत रोना आ रहा है सुनीता, कि मैं अपने बेटे की ये खुशी पूरी नहीं कर पा रहा हूं।
जी आप क्यों इतना सब सोच रहे हो? हमारा बेटा रवि बहुत समझदार है, वो हमारी मजबूरी को जरूर समझेगा।
अच्छा सुनीता, तुम रवि को समझाने की कोशिश करो, मैं कारखाने जा रहा हूं।
गौतम अपनी टूटी साइकिल लेता है और अपने कारखाने जाने लगता है। तभी रास्ते में गौतम को एक कबाड़ की दुकान में एक टूटा फूटा पुराना स्कूटर दिखाई देता है। उस स्कूटर को देखकर गौतम वहीं रुक जाता है और उस टूटे हुए स्कूटर के पास जाता है।
अरे, ये स्कूटर तो अच्छा दिख रहा है।
तभी वहां कबाड़ की दुकान का मालिक आ जाता है।
अरे कौन हो भाई, और मेरे सामान को इस तरह क्यों घूरे जा रहे हो? अ, भाई साहब, क्या ये स्कूटर आप मुझे बेच सकते हो? अ, मुझे ये स्कूटर चाहिए। अरे भाई, ये तो कबाड़ है, कबाड़ है, इसे लेके तुम क्या करोगे? ये किसी काम का नहीं है। अब ये मेरे बहुत काम आएगा भाई साहब, आप कितने में इसे बेचोगे? अजीब आदमी है, कबाड़ का सामान खरीद रहा है। अ, दे दो भाई, जो आपको पैसे देने हो दे दो।
गौतम कबाड़ के दुकानदार को कुछ पैसे देता है और उस टूटे हुए स्कूटर और उसके टूटे हुए पार्ट्स को लेकर अपने घर आता है। सुनीता और रवि जब ये देखते हैं तो उन्हें कुछ समझ नहीं आता। जी, आप ये टूटा हुआ स्कूटर कहाँ से लाए?
अगर मैंने इन्हें यह कहा कि यह स्कूटर मैंने कबाड़ की दुकान से खरीदा है तो रवि बहुत दुखी हो जाएगा। अब वो मेरे कारखाने के मालिक ने मुझे इसकी मरम्मत का काम सौंपा है। बचपन में मैंने मैकेनिक का काम बहुत किया है, तो मुझे मोटर बाइक का सारा काम आता है।
अच्छा अच्छा। सुनीता और रवि दोनों घर में चले जाते हैं। इधर गौतम उस टूटे हुए पुराने स्कूटर के हर पार्ट्स को अलग करता है और उन्हें अच्छे से साफ करता है। जो पार्ट्स टूट चुके थे वो उन्हें रिपेयर कर देता है। लगभग सात दिनों तक गौतम उस स्कूटर की मरम्मत करता रहा और देखते ही देखते उसने उस स्कूटर को एकदम नए जैसा बना दिया था।
ये स्कूटर तो बनकर तैयार हो गया। अब मैं इसे ऐसा लुक देता हूं कि इस तरह का स्कूटर पूरे शहर में किसी और ने नहीं देखा होगा। बस मुझे और थोड़े पैसों की जरूरत है, जिससे ये स्कूटर ऐसा बन जाएगा कि जो कोई भी इस स्कूटर को देखेगा वो देखता ही रह जाएगा।
गौतम अपने कारखाने के मालिक के पास जाता है और उससे कुछ पैसे उधार मांग कर लाता है। कारखाने का मालिक भी गौतम को पैसे दे देता है। उसके बाद गौतम उन पैसों से कुछ सामान अपने घर ले आता है और उस स्कूटर को एक इलेक्ट्रिक स्कूटर बना देता है और उसे ऐसा लुक देता है कि हर कोई उसे देखता ही रह जाता है।
अरे वाह पिताजी, आपने इस स्कूटर को कितना खूबसूरत बना दिया है। ऐसा स्कूटर तो पूरे शहर में कहीं नहीं होगा। काश कि ये स्कूटर अपना होता पिताजी। रवि बेटा, ये स्कूटर मेरे मालिक का नहीं, बल्कि अपना ही है। मैंने तुम दोनों से झूठ बोला था। ये स्कूटर मैंने तुम्हारे लिए बनाया है।
ये बात सुनकर रवि खुशी के मारे झूम उठता है।
आप सच कह रहे हैं पिताजी, ये स्कूटर अपना है? आपने ये स्कूटर मेरे लिए बनाया है? हाँ मेरे बच्चे, तुम्हें नई बाइक चाहिए थी ना। ये देखो, मैंने तुम्हारे लिए ऐसा स्कूटर बनाया है कि पूरे शहर में ऐसा स्कूटर कहीं नहीं होगा। हाँ।
रवि और सुनीता तो खुशी के मारे पागल हुए जा रहे थे। रवि उस स्कूटर पर बैठता है।
अरे पिताजी, इस स्कूटर में चाबी कहाँ लगती है? आपने तो इसकी चाबी लगाने की जगह ही नहीं बनाई। अब ये स्कूटर बिना चाबी के कैसे चल पाएगा? अरे रवि, इस स्कूटर को चाबी की ज़रूरत नहीं है। ये स्कूटर इलेक्ट्रिक स्कूटर है। इसके हैंडल के पास जो तुम्हें ब्लैक स्क्रीन दिखाई दे रही है ना, बस उस पर अपना हाथ रख दो, ये इलेक्ट्रिक स्कूटर स्टार्ट हो जाएगा। और उसके बाद तुम्हारे हाथ लगाने के सिवा कोई ये स्कूटर को स्टार्ट नहीं कर पाएगा। ये केवल तुम्हारे हाथ लगाने से ही स्टार्ट होगा। ये एक फिंगरप्रिंट स्कूटर है और खास बात यह है कि इसमें इसे चलाने के लिए पेट्रोल की भी ज़रूरत नहीं है। ये इलेक्ट्रिक चार्जिंग और धूप से चार्जिंग होने पर चलता है। अरे वाह पिताजी, ये स्कूटर तो आपने एकदम नए अंदाज का बना दिया। ऐसा इलेक्ट्रिक स्कूटर देखकर तो हर किसी को चक्कर ही आ जाएगा। आपने क्या कमाल के फीचर लगाए हैं स्कूटर में। बिना पेट्रोल पर चलने वाला इलेक्ट्रिक स्कूटर, वाह कमाल कर दिया पिताजी आपने। रवि बेटा, अब क्या बातें ही करते रहोगे, हैं? इस स्कूटर को स्टार्ट करो भाई और पूरे गाँव में इस स्कूटर की सैर करके आओ।
रवि उस इलेक्ट्रिक स्कूटर को स्टार्ट करता है और अपने गाँव में लेकर चला जाता है। गाँव वाले जब उस इलेक्ट्रिक स्कूटर को देखते हैं तो सबकी आँखें फटी की फटी रह जाती हैं। तभी गाँव के कुछ आदमी रवि को रोकते हैं।
अरे बेटा रवि, इतना खूबसूरत स्कूटर कहाँ से लाए बेटा तुम, हैं? अरे क्या स्कूटर है भैया ये, ऐसा स्कूटर तो मैंने सपने में भी नहीं देखा। अरे कहाँ से लाए रवि ये स्कूटर? ये स्कूटर मेरे पिताजी ने बनाया है और ये एक इलेक्ट्रिक स्कूटर है। इसे ना चाबी की ज़रूरत है न चलाने के लिए पेट्रोल की। ये धूप से चार्ज होता है। आ, क्या इलेक्ट्रिक स्कूटर है और बिना पेट्रोल के चलता है, है? ए, बाप रे बाप, ए, तो बड़ा ही कमाल का स्कूटर लाया है रे भैया।
गांव वाले जब उस इलेक्ट्रिक स्कूटर को देखते हैं, उसके फीचर के बारे में जानते हैं, तो सब अपने अपने मोबाइल में उस इलेक्ट्रिक स्कूटर की फोटो लेते हैं, वीडियो बनाते हैं और उसे सोशल मीडिया पर शेयर करते हैं। रवि अपना स्कूटर लेकर घर आ जाता है। गौतम का बनाया इलेक्ट्रिक स्कूटर सोशल मीडिया पर इतना वायरल हो जाता है कि उसके घर शहर के न्यूज़ रिपोर्टर्स और मीडिया वाले आ जाते हैं। गौतम जब इतने सारे लोगों को अपने घर में देखता है तो वो घबरा जाता है।
अब क्या हुआ? आप सब कौन हैं और ये कैमरे लेके क्यों मेरे घर में आए हो?
क्या आप ही का नाम गौतम है?
जी हाँ, मैं ही गौतम हूँ।
क्या आपने ही अपने हाथों से एक ऐसा इलेक्ट्रिक स्कूटर बनाया है जो बिना पेट्रोल के चार्जिंग पर चलता है और उसकी चार्जिंग सूरज की किरणों से होती है? क्या आपने ही वो फिंगरप्रिंट स्कूटर बनाया है जो चाबी से नहीं फिंगर से स्टार्ट होता है?
हाँ, मैंने ही वो स्कूटर बनाया है, पर आप सबको उसके बारे में इतना सब कैसे पता चला?
आप नहीं जानते गौतम जी, आपने क्या बना दिया। आपने एक नए फीचर का इलेक्ट्रिक स्कूटर बनाकर पूरे शहर को हैरान कर दिया है। हर जगह आप ही के बनाए इलेक्ट्रिक स्कूटर की चर्चा हो रही है, आप ही की तारीफ चल रही है। आपने जो इलेक्ट्रिक स्कूटर बनाया है ना, ऐसा स्कूटर ना तो किसी कंपनी ने कभी बनाया ना किसी इंसान ने। ये बात सुनकर गौतम और उसके परिवार वाले बहुत खुश हो जाते हैं। तभी गौतम के घर एक बड़ी मोटर कंपनी का मालिक अजय आता है।
गौतम, तुमने तो कमाल ही कर दिया। तुम्हारे इस काम को देखकर हम बहुत खुश हुए हैं और हमने ये तय किया है कि अब से तुम हमारी कंपनी में काम करोगे। तुम्हें हमारी कंपनी में बड़े से बड़ा ओहदा मिलेगा। बस तुम अपनी मेहनत और माइंड से ऐसे ही न्यू फीचर बाइक स्कूटर बनाते रहो ताकि हमारी कंपनी इस वर्ल्ड की सबसे नामी गिरामी कंपनी बन जाए।
गौतम के इस काम को देखकर हर कोई खुश हो जाता है। गौतम अजय की कंपनी में एक मैनेजिंग डायरेक्टर की नौकरी पर लग जाता है। उसके बाद गौतम और उसके परिवार का जीवन एकदम से बदल जाता है। इसी तरह गौतम ने एक इलेक्ट्रिक स्कूटर बनाकर पूरी दुनिया में अपना नाम बना लिया था।